आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ हलो, so the given question is name do drugs used for de-alcoholism की do drugs का नाम बताओ जो de-alcoholism के लिए यूज होता है तो सबसे पहले अगर हम बात करें alcoholism की alcoholism क्या होता है alcoholism होता है physical physical and mental dependence on alcohol मतलब कि अगर alcohol की addiction हो जाए उसको हम बोलते है alcoholism और उस addict person को बोलेंगे alcoholic ठीक है और अब हम आते है de-alcoholism पर de-alcoholism तो de-alcoholism क्या होगा treatment of alcoholism treatment of alcoholism उसको हम बोलते हैं de-alcoholism अब alcoholism को treat करने के लिए काफी drugs हैं तो एक class of drugs होती है जिसको हम बोलते है एंटी psycho psychotic drugs anti psychotic drugs ठीक है यह क्या treat करते है alcoholism तो एंटी psychotic drugs में सबसे पहला drug आता है clopromazine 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 थायो रिड़ाजीन ठीक है थायो रिड़ाजीन क्या करते है यह ट्रेट करते है देलिरियूम ट्रीमन्स को अब देलिरियूम ट्रीमन्स क्या होता है यह कंडीशन होती है एक्स्ट्रीम मेंटल एंड मोटल एक्साइटमेंट की ठीक है इसमें एक परसन काफी सादर एक्साइटेड रहता है और फिर उसके बाद वो confused रहता है तो anti-psychotic drugs यह होते हैं कि जो mental illness को treat करने के लिए यूज होते है यानि कि जो psychosis को treat करने के लिए यूज होते है फिर यही drugs के लिए यूज होते है alcoholism में और यह दो drugs हैं जो commonly used होते है alcoholism को treat करने के लिए So I hope this clears your doubt Thank you है जो abroad भ है